Hello everyone, welcome to true IAS and PCS. Geography के कंटेक्स्ट में हम लोग एक बहुत प्यारा टॉपिक आज कवर करने जा रहे हैं, जो कि होगा Landforms के बारे में। Landforms मतलब क्या? आप बड़ी सारी जगह पर घूमते होगे, पहाड़ों पर जाते होगे, आप गोवा गए होगे, आप राजस्थान गए होगे, या बाहर आपने कंट्री, जो है कंट्री के बाहर ट्रैवल करा होगा, आपने प्लेन से नज़ारे देखे होंगे, आप किसी टापू यानी कि आइलैंड गए होगे। ये सारी चीजें आप जो देखकर आते हो, आप कैजुअली इनको देख लेते हो, लेकिन ज्योग्राफिकली हम इस लेक्चर में बिल्कुल बेसिक बच्चों के लेवल से जानेंगे कि इनकी फॉर्मेशन कैसे होती है। जो हम अलग-अलग जगह पर नज़ारे एंजॉय कर कर आते हैं, हो सकता है आप स्कूल की ट्रिप पर गए हो, कॉलेज की ट्रिप पर गए हो, अपनी बेबी के साथ गए हो, हनीमून पे गए हो आप, तो आपने सारी जगह के फील ले रखे हो, आपने सारी जगह पर हो सकता है कि किसी ने टेंट लगाकर यहीं हनीमून मनाना शुरू कर दिया हो। ये बना कैसे ये जगह? और ये ज्योग्राफिकली हर एक कंट्री में अलग-अलग जगह की लोकेशन, फॉर एग्जांपल हमारी कंट्री में अगर कश्मीर से कन्याकुमारी, गुजरात से अरुणाचल बात करें तो ये सेम चीजें क्यों नहीं देखने को मिलती हैं? ये बनता कैसे है, इनके फायदे क्या होते हैं, इनके नुकसान क्या होते हैं, ये सारी चीजें हम इस चैप्टर में बिल्कुल बेसिक तरीके से जानेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात तो जैसा कि मैंने आपको खुद बताया कि हमारे देश में भी और पूरे अर्थ में भी ये चीज आपको पक्का ये देखने को मिलेगी क्या कि अर्थ पर जो सरफेस होता है ना, वो हर जगह सेम नहीं है, हर जगह सेम नहीं है। आप ही लोग मुझे बताओ, हर एक स्टेट इंडिया में ऐसी है चेष्टा के जहां पर पहाड़ हो। दिल्ली में पहाड़ हैं अपने? नहीं ना। हर एक जगह कहीं ऐसी है जहां पर अंकिता नदियां हो, सारी जगह से नदियां बह रही हो। और क्या विद इन द कंट्री कोई भी कंट्री है पूरे वर्ल्ड में ऐसी 200 की 200 कंट्रीज में से ऐसी कि जहां पर अर्थ का सरफेस बिल्कुल सेम दिखे? नहीं ना, ऐसा कुछ भी नहीं होता। अर्थ पर इन्फिनाइट वैरायटी ऑफ Landforms होते हैं जिनको हम अलग-अलग नाम देते हैं, like mountain, plateaus, plain, valley etcetera. अब सबसे पहले बिल्कुल बेसिक तरीके से जानते हैं, अपने बचपन को दोहराते हैं एक बारी। चेष्टा, जो हम जहां पर रहते हैं ना, जो बिल्कुल फ्लैट सरफेस होता है, जो बिल्कुल फ्लैट सरफेस होता है वो होता है, हम दिल्ली वाले कहां रहते हैं? प्लेन रीजन में, प्लेन्स में। प्लेन्स की हाइट लगभग या मैक्सिमम अगर मैं कहूं तो वो इतनी हो सकती है, आप सबको पता है ना, 200 मीटर तक हो सकती है। अब आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आया होगा, शाइनी, चेष्टा और बाकी सबके दिमाग में भी, सर ये 200 मीटर की हाइट कहां से आई, हम इसे कैसे मेजर करते हैं? क्योंकि चेष्टा देखो ना, आपकी और मे-, मेरी हाइट तो इंची टेप से मेजर करी जा सकती है, किसी भी डिवाइस से मेजर करी जा सकती है। लेकिन अगर मैं आपको ये बोलूं चेष्टा कि हमारी जो दिल्ली है वो 180 मीटर की ऊंचाई पर बनी हुई है, या फिर अगर शाइनी मैं आपको बोलूं कि जो बंगाल है वो 100 मीटर की ऊंचाई पर बना हुआ है, तो अब हमारे पास कोई रेफरेंस पॉइंट तो होना चाहिए ना अंकिता, जब मैं ऐसा, ऐसा एक स्टेटमेंट जारी कर रहा हूं, क्या ये 200 मीटर की ऊंचाई कहां से देख रहे हो आप? 0 मीटर क्या है, ये शुरुआत कहां से हुई है? सी लेवल से। अरे यार ये यहां पर ऐसा आ रहा है, हम्म, इसको हम इससे बना देते हैं। चेष्टा, सी लेवल को ना, जो समुद्र होता है उसको जीरो लेवल, उसको जीरो मीटर माना जाता है। कि geography में किसी भी चीज की शुरुआत होती है तो वो सी लेवल से होती है, समुद्र के लेवल से होती है। इसके ऊपर जहां पर खेती बाड़ी होती है, जहां पर लोग घर बनाकर रहते हैं, सबसे पहली चीज जो देखने को मिलती है वो होती है प्लेन। अब अगर मैं यहां पर प्लेन्स की बात करूं, हमने सी लेवल की बात करी, ये है, इसको ऐसे बना लेते हैं, ये सी लेवल, इससे 200 मीटर की ऊंचाई पर अगर कोई आए, और मैं इसको ग्रीन से क्यों बना रहा हूं, यहां पर खेती बाड़ी होती है, एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस होती हैं, ये प्लेन, प्लेन की हाइट कितनी चेष्टा? मैक्सिमम 200 मीटर्स। उसके बाद कोई भी इससे जो हायर एलिवेशन की चीज होगी, यानी कि इससे भी ऊपर जो कोई चीज होगी जिसकी हाइट, जिसकी हाइट 600 मीटर तक की हो, मेरी बात फिर से सुनना, प्लेन से ऊंची हाइट पर कोई भी ऐसी चीज जिसकी हाइट 600 मीटर से कम हो, मैक्सिमम 600 मीटर तक हो, वो दो चीजें हो सकती हैं geography में। या तो वो चीज हो सकती है प्लेट्यू, या वो चीज हो सकती है हिल्स। अब ये कैसे, प्लेट्यू भी हो सकती है, हिल कैसे, दोनों में अंतर क्या है? जब कोई भी चीज ऐसी हाइट पर होगी, प्लेन से ऊपर जब वो होगी और उसका जो टॉप हो अगर वो बिल्कुल फ्लैट हो लाइक दिस, अगर वो बिल्कुल फ्लैट हो लाइक दिस, तो उसको हम लोग बोलते हैं दिस इज प्लेट्यू। अगर प्लेन से कोई भी चीज एक हाइट पर है, मैं इस साइड बना देता हूं, और वो चीज फ्लैट ना होकर कोनिकल है, कोनिकल है, तो उसको मैं क्या बोलूंगा? दिस इज हिल। लेकिन दोनों में कंडीशन क्या है शाइनी, चेष्टा, अंकिता, शैली, क्या कंडीशन है दोनों में? हाइट कितनी इससे ज्यादा नहीं होनी चाहिए? 600 मीटर से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। छह, 600 मीटर से ज्यादा की ऊंचाई पर, जर्नली कह रहा हूं मैं, जर्नली मैं फिक्स नहीं कह रहा, जर्नली कोई भी चीज जो उसके ऊपर होती है वो होती है माउंटेन्स। चेष्टा, तो क्या आज आपको geography वाइज ये बिल्कुल बेसिक तरीके से समझ में आ गया कि समुद्र से अगर हम स्टार्ट करें और पहाड़ तक जाएं तो ये लेवल कैसे बनते चले जाते हैं? क्या इन सबके नाम समझ में आ गए? तो क्या अगर मैं इसको ऐसे बोल सकता हूं, सबसे नीचे क्या देखने को मिलेगा मुझे? सी लेवल, उसके ऊपर प्लेन्स, नंबर 2 प्लेन्स, उसके ऊपर क्या तो प्लेट्यू या हिल्स, इसके ऊपर माउंटेन्स, खत्म। और माउंटेन्स के ऊपर क्या होता है अगर मैं पूछूं तो? को-, कोई बताओ, ये अगर माउंटेन है इसके ऊपर क्या होगा? Landforms में ही पूछ रहा हूँ, मतलब अच्छा आप मतलब मेरे को, अच्छा, मेरे को जानते हो इसलिए मेरी वजह से पूछ रहे हो कि आप कुछ ऐसा तो नहीं कुछ और कहोगे <laughs> इंदिरा गांधी की तरह है। <laughs> नहीं नहीं, Landforms में पूछ रहा हूँ, अच्छा बच्चा बन के ही पूछ रहा हूँ मैं तुमसे। क्या बोलते हैं अंकिता इसको? माउंटेन पीक। हाँ, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि ये एपेक्स पॉइंट होता है geography में, मतलब जिस चीज पे खड़े हुए जा सकता है ना, ये पृथ्वी पर एपेक्स पॉइंट होता है। तो सबसे बड़ा माउंटेन कौन सा चेष्टा? सबसे बड़ा माउंटेन कौन सा? कोई भी बताओ। लार्जेस्ट हाइट में, हाँ टॉलेस्ट बताओ चलो। माउंटेन रेंजेस कौन सी? माउंट एवरेस्ट। तो माउंट एवरेस्ट की पीक क्या है मैडम फिर, अगर माउंट एवरेस्ट अगर वो है, क्या मुझे हिमालयाज एंड माउंट एवरेस्ट नहीं बोलना चाहिए? <laughs> है ना, यही चीज है। Mount Everest is the highest peak, ठीक है। माउंट एवरेस्ट कहां पर है? माउंट एवरेस्ट पर्टिकुलरली कहाँ है? नेपाल। चेष्टा, इतनी बातें समझ में आ गई बिल्कुल बेसिक तरीके से? ये बार बार रिपीट होता रहता है चेष्टा, घबराने वाली बात नहीं है। NCERT से लेकर अभी तक हर जगह आपको रिपीटेशन पे मिलेगा, और जो मैं आपके साथ रिकॉर्डिंग शेयर करूंगा बार बार आपको उसमें मिलेगा। रिपीटेशन करवाना इसलिए ज़रूरी होती है हमेशा जब भी किसी चीज़ को स्टार्ट करो, भले ही NCERT से कवर हो गया, अब हम तमिलनाडु से इसको देख रहे हैं या किसी से भी देख रहे हैं, ताकि चेष्टा रिकॉल हो जाए। अब जैसे आज आप आए हो तो आपके लिए फ्रेश हो जाए, फिर बार बार ये चीज़ सुनते सुनते ना टिक करना ईजी हो जाता है एग्जाम के अंदर, समझ गए ये चीज़। तो आज आप कम से कम इतना तो सीखी गए कि अगर मैं नीचे समुद्र लेवल से स्टार्ट करूंगी तो ऊपर तक क्या कहते हैं geography में, बस। अब देखो जो लैंड होता है ना, जो लैंड होता है, लैंड को दोस्तों geography में ना एक टर्म से बोला जाता है लिथोस्फीयर। लैंड के हिस्से को लिथोस्फीयर बोला जाता है। अब आप कहोगे लिथोस्फीयर क्यों बोलते हैं? ज्योग्राफिकली वाइज ये एक टर्म यूज होती है, हम geography एज अ सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, वहां पर एक टर्म होती है यूज, लिथोस्फीयर। तीन टर्म होती हैं, लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर एंड एटमॉस्फेयर। लिथोस्फीयर का मतलब होता है शैली लैंड, हाइड्रोस्फीयर का मतलब होता है वाटर, एटमॉस्फेयर का मतलब होता है एयर। अगर इन सबको कंबाइन कर दोगे ना चेष्टा, lithosphere plus hydrosphere plus atmosphere, तो चेष्टा ये वो कंडीशंस हैं जो कि हमारे लिए लाइफ को पॉसिबल बनाती हैं। मतलब आप देखो ना चेष्टा, अभी हम यहां पर लेक्चर ले रहे हैं, आप अपने घर पे बैठे हो तो हम किसी जमीन पर, किसी जमीन पर तो टिके हुए हैं ना कहीं ना कहीं। हम डेली बेसिस पर चेष्टा पानी भी पीते हैं, और अभी हो सकता है आपके रूम में फैन चल रहा हो, या फिर आप जब बाहर निकलते हो तो हवा तो हम लेते ही लेते हैं, ऑक्सीजन। अब ये जो तीनों मिलकर जो कंडीशंस बनाती हैं, इनको geography में एक चीज कहा जाता है बायोस्फीयर। तो अगर चेष्टा आपसे आज के बाद अगर कोई पूछेगा कि डिफाइन बायोस्फीयर, तो आप क्या कहोगे कि बायोस्फीयर कितने पार्ट से मिलकर बनी है ये टर्म? तीन। कौन कौन से? लैंड कह लो या लिथोस्फीयर कह लो, वाटर कह लो या हाइड्रो या हाइड्रोस्फीयर कह लो, एयर कह लो या एटमॉस्फेयर कह लो। अब मेरी बात आप सब लोग ध्यान से सुनना, बिल्कुल ध्यान से। इस लिथोस्फीयर की स्टडी को, जो लिथोस्फीयर की जो स्टडी है, हम लोग इसको टेक्टोनिक थ्योरी या फिर Landforms की फॉर्म में पढ़ते हैं। यानी कि ये चैप्टर को अगर आप देख लो तो ये नाम देखो इसका, Landforms. जो वाटर है ना, वाटर, इसको हाइड्रोस्फीयर, इसको हम बोलते हैं कि geography में this is a subject of oceanography, और एटमॉस्फेयर को हम लोग बोलते हैं क्लाइमेटोलॉजी। बस यही तीन सेक्शंस होते हैं पूरी geography के अंदर। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूं geography का सिलेबस बहुत प्यारा होता है, सबसे छोटा होता है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बहुत बढ़िया होती है। ये तीन सेक्शंस हमें करने होते हैं, एक वर्ल्ड लेवल पे देखना होता है, एक इंडिया के लेवल पे देखना होता है। यानी कि पूरी दुनिया के हम लोग लैंड वाटर एयर समझ कर आ जाएंगे, उसके बाद इंडिया के समझ लेंगे कि बारिश कैसे होती है, इंडिया में, अ, क्या कहते हैं चावल की खेती कैसे होती है, बारिश कब आती है, कहाँ कहाँ आती है ज़्यादा, सबसे बेस्ट एग्रीकल्चर ग्राउंड्स इंडिया के अंदर कौन कौन से हैं। बस इतनी थोड़ी बहुत स्टडी कर कर you will be trained and you will be familiar with everything. इस चैप्टर के अंदर फिलहाल हम लोग Landforms की बात अगर कर रहे हैं तो मुझे बता दो चेष्टा, हम लोग क्या कर रहे हैं, बायोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, एटमॉस्फेयर या क्या लिथोस्फीयर, यानी कि लैंड की बात हम लोग कर रहे हैं। बस क्लियर हो गया ना ये वाली चीज, आपने आंसर कर दिया, इसका मतलब क्लैरिटी है आपको। अब ध्यान से सुनो, some parts of the lithosphere में बी रग्ड और कुछ हो सकते हैं फ्लैट। मतलब जमीन हर जगह सेम नहीं होती ना, रग्ड मतलब ऊबड़ खाबड़ और कुछ हो सकता है फ्लैट हो। Landforms जो होते हैं ना वो दो प्रोसेसेस की वजह से बनते हैं, दो प्रोसेसेस की वजह से, एक endogenic process और दूसरा exogenic process. कैसे याद रखेंगे इसको? एंडो का मतलब होता है अंदर, इंटीरियर, और जहां पर आपको ये वर्ड दिख रहा है एक्सोजेनिक, अब एक्सो में ई एक्स आ गया ना, इसका मतलब एग्जिट यानी कि आउटर। लैंड जो भी बनता है ना, लैंड जो भी बनता है वो इन दो प्रोसेसेस से बनता है। समझते हैं कैसे, समझते हैं कैसे? सबसे पहले बात करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं एंडोजेनिक फोर्सेस की। एंडोजेनिक फोर्सेस मतलब कैसे, धरती के अंदर से कोई चीज ऐड कर रही है लैंड को बनाने के लिए। नीचे कोई प्लेट्स हैं अर्थ के नीचे, हम धरती पर खड़े हैं, अर्थ के नीचे कोई ना कोई प्लेट्स हैं, जमीन का कोई टुकड़ा होगा। ये दोनों आपस में जब कोलाइड करते हैं, जब कोलाइड करते हैं, इसका मतलब ये पास आ रहे हैं, ये पास आ रहे हैं एक दूसरे को किस करने के लिए। इसको हम लोग बोलते हैं कन्वर्जेंस।
कन्वर्जेंस। जब दो जमीन के टुकड़ों की जो प्लेट होती है, जो प्लेट होती है, इसको बोलेंगे हम लोग टेक्टोनिक प्लेट वन मान लो इसको, और इसको टेक्टोनिक प्लेट टू मान लो। जब ये दोनों पास आ रहे हैं फॉर एग्जांपल किस करने के लिए, इससे दो चीजें हो सकती हैं, दो चीजें हो सकती हैं। इसके बाद या तो जो प्लेट्स होती है ना वो ऊपर की तरफ उठ जाती हैं या वो नीचे की तरफ झुक जाती हैं। यानी कि जब भी कोई हिल या प्लेट्यू या माउंटेन बनता है तो हम कह सकते हैं अंदर से जो प्लेट्स आई हैं वो पास आई, पास आई, पास आई और ऊपर की तरफ इरेक्ट हो गई। हमेशा जरूरी तो नहीं है कि कोलिजन से ये हमेशा स्ट्रक्चर अर्थ का जो लैंड है ये उठेगा ही उठेगा, ये गिर भी तो सकता है, ये ऐसे भी तो जा सकता है। जब ये ऐसे जाता है यही एक प्रकार से शेप ले लेता है वैली की। पहाड़ घूमने जाते हो चेष्टा ऐसे कट देखते होगे, ये वाले ऐसे वाले वादियाँ, ये ऐसे ही बनता है। पहले मुझे आप सब लोग ये बता दो एक बेसिक तरीके से अर्थ की एंडोजेनिक फोर्सेस समझ में आई कि कैसे प्लेट काम करती है? आपने क्या सीखा कि प्लेट कैसे काम करती है अंकिता? या तो कोई भी कोई अर्थ पे कोई भी स्ट्रक्चर या तो ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। क्यों ऐसा क्यों? कोलिजन या कन्वर्जेंस की वजह से। चेष्टा क्या ये चीज समझ में आई? मैं फिर से समझाऊं क्या? आ गया। अब एक दूसरी फोर्सेस है उसके बारे में बात करते हैं, वो इंटरेस्टिंग है। कौन सी? हमने क्या पढ़ी? एक तो एंडोजेनिक समझ ली, इंटीरियर वाली। अब बात करते हैं exogenic process की, जो अर्थ के बाहर से एक्ट करती है, यानी कि आउटर से एक्ट करती है। अब exogenic फोर्सेस के लिए ना, मतलब हमने क्या पढ़ा था, अर्थ पे कोई भी structure, land, lithosphere, landform कुछ भी क्रिएट होता है या तो अंदर से या बाहर से। अब हम बाहर को जान रहे हैं। अब बाहर कैसे? चेष्टा मान लो आप राजस्थान में रहते हो, एक डेजर्ट रीजन में, ये आपका घर है, और यहां से हम मान लेते हैं ये पूरा येलो, मतलब ये पूरी पूरी इधर उधर आसपास सब जगह रेत है। ये ध्यान से देखना और ध्यान से समझना इस कंसेप्ट को। बीच रेगिस्तान के आसपास आपका घर बन रखा है, ओके, ये पूरी पूरी रेत है। अब देखो होगा क्या, यहां पर ये जो रेत के पार्टिकल्स हैं और ये जो मैं ग्रे कलर से बना रहा हूं, ये मान लो हवाएं चल रही हैं। ये हवाएं जो हैं इन पार्टिकल्स को उठाती हैं और आपके घर के पास थोड़ी दूर पर एक जगह है, वहां जाकर ये पार्टिकल्स डिपॉजिट होते चले जा रहे हैं। एक साल हो गया ऐसा होते होते, तीन साल हो गए, पांच साल हो गए, सात साल हो गए, ग्यारह साल हो गए, पचास साल हो गए, सौ साल हो गए। इसके बाद इस जगह पर हो सकता है ये जो पार्टिकल्स हों पूरे हर जगह ये बिछ जाएं और ये इतने सॉलिड बन जाएं कि ऐसा हो या तो ये कोई रोड बन गई है, या तो ये कोई एक हिल टाइप का छोटा सा एक स्ट्रक्चर बन गया है, या हो सकता है ये एक माउंटेन बन जाए। जबकि ये रीजन आज से फॉर एग्जांपल हमने सौ साल लिया अपने एग्जांपल में, सौ साल पहले हो सकता है यहाँ पर कुछ भी ना हो, ये बिल्कुल खाली पड़ा था ऐसा, ये बिल्कुल ऐसा खाली पड़ा था, बिल्कुल ऐसा। लेकिन हवा जो क्योंकि यहां से जो ये उठकर आई और ये इन रेत को उठाकर लेकर आई, ये रेत हर जगह स्कैटर होती चली गई और स्कैटर इस प्रकार से होती चली गई कि इसने पूरा का पूरा एक पहाड़ टाइप यहां पर स्ट्रक्चर एक ये क्रिएट कर दिया, पूरा का पूरा पहाड़ टाइप यहां पर स्ट्रक्चर क्रिएट कर दिया। हवा लेकर आ रही है यहां पर स्ट्रक्चर, ये ऐसी कोई चीज है। उसके बाद यहां पर हुआ क्या, आसपास में कोई एक प्लांट लगा हुआ था और ऐसे बड़े सारे प्लांट लगे हुए थे। इसके कुछ जो सीड्स थे वो यहां पर आके गिर गए, या चिड़िया वगैरह ले आई उन्होंने गिरा दिया, और उसकी वजह से हो सकता है कि यहां पर वेजिटेशन बहुत अच्छी हो गई हो इस रीजन में, आसपास हरियाली हो गई हो। बारिश हुई, बारिश हुई और यहां पर बहुत बड़े बड़े गड्ढे होंगे, बहुत बड़े बड़े गड्ढे, उसके अंदर बारिश की वजह से यह पानी फिल हो गया। इसका मतलब क्या मैं ये कह सकता हूं, सब लोग एग्री करते हो कि कुछ एजेंट्स की वजह से अर्थ पर लैंडफॉर्म अपने आप ही बन गया। जो जगह बंजर पड़ी हुई थी वहां एक तालाब बन गया, वेजिटेशन आ गई, एक हिल टाइप, एक माउंटेन टाइप स्ट्रक्चर बन गया। क्या मैं ये कह सकता हूं? यही, यही प्रोसीजर है, बस यही प्रोसीजर। चेष्टा पक्का समझ में आ गया, टफ तो नहीं लगा? ये एजेंट्स हैं, इनको क्या कहते हैं हम लोग? एजेंट्स। अब हम बात करते हैं ये एजेंट्स होते क्या हैं और कैसे वर्क करते हैं। अब जो मैं टेक्स्ट से पढ़ाऊंगा ना, तो अब आपको वो टफ नहीं लगेगा किसी को भी। देखो, अ, यहाँ पर <clears throat> जो ये एंडोजेनिक फोर्सेस हैं, जो इंटरनल प्रोसेस है, इसकी वजह से अर्थ या तो अपलिफ्ट होता है या सिंक होता है। क्या ये वाली बात अब ये शब्द क्लियर है मेरे डायग्राम के बाद? या तो ये ऊपर उठेगा या नीचे जाएगा वैली, सिचुएशन ए और सिचुएशन बी, क्लियर? यहां देखो, यहां पर देखो जरा, मैं देख रहा हूं सबको, कैमरा ओपन है। ये शीट है, ए फोर शीट है। मैं इस साइड से प्लेट आएगी, इस साइड से प्लेट आएगी, ये प्लेट आई, दोनों पास आ रही हैं। या तो ये बन सकता है इससे कोलिजन से, ये अपलिफ्टमेंट जरूरी थोड़ी ना ये ऐसे जाए। ये लो, मैं सेम शीट को लेकर जा रहा हूं इस टाइम, तो ये नीचे जाएगी, लो ये सिंक हो गया अर्थ एक टाइम पे ये, और कभी कभार ये। समझ में आया? ये दो प्रोसेस होते हैं इसकी वजह से। जो exogenic process हैं, जो एक्सटर्नल प्रोसेस हैं, वो क्या है? कॉन्टिन्यूसली जो वियर डाउन और रीबिल्डिंग होता रहता है अर्थ के सरफेस का, अर्थ के सरफेस का। ये कैसे? याद है एक जगह से आपके जो अभी मैंने एग्जांपल दिया चेष्टा आपके घर के पास से वो मिट्टी उठ उठ कर जा रही थी, तो दूसरी जगह पर एक बिल्कुल नया लैंडफॉर्म बन गया था जाकर। तो आपकी वाली जगह से मिट्टी कम हो रही थी, वियर डाउन हो रहा था, या जो एरिया था वो कम हो रहा था, उसका erosion हो रहा था, और दूसरी जगह जाकर कहीं पर लैंड सरफेस बन गया, कहीं जमीन बन गई। ये होता है exogenic process की वजह से। फिर बात करते हैं कंसेप्ट की। इसी में एक ये कंसेप्ट है gradation. What is this gradation? ये एक प्रोसेस होता है of levelling of highlands through erosion and filling up of lowlands through deposition. यानी कि कोई एक स्ट्रक्चर है, वो एक इतनी सी हाइट का है, इतनी सी हाइट का है। यहां पर इसको ऐसा बना देते हैं, हाइट इसकी मान लो काफी है यहां पर। अब यहां पर हुआ क्या, ध्यान से देखना सब लोग। इधर बारिश हुई, इस टॉप पर यहां पर बारिश हुई, नंबर वन, नंबर वन एजेंट है ये, नंबर वन। दूसरा, यहां से हवा चलती है, नंबर टू एजेंट।
और उसके बाद, उसके बाद इसकी वजह से, पानी की वजह से जो ये बारिश होती है, ये पानी यहाँ से बहता रहता है, बहता रहता है, बहता रहता है, बहता रहता है। और हवा जब ये सूख जाता है तो ये हवा यहाँ से चलने लग जाती है। यानी कि कुछ सालों में आपको ये पता है कैसा दिखेगा, अगर ये 2022 में अगर ये स्ट्रक्चर ऐसा है ना, तो इसकी वजह से, बारिश की वजह से, हवा की वजह से इसकी, अब ध्यान से देखना इसको, 2050 तक आते आते हो सकता है ये ऐसा दिखे, 2100 तक आते आते हो सकता है ये ऐसा हो जाए। यहां पर इसके साथ क्या हुआ, यहां पर इसके साथ क्या हुआ, erosion. और erosion करने वाले एजेंट्स कौन हुए? नंबर वन और नंबर टू, हवा और बरसात। एक तो ये हो गया gradation. gradation का ही एक विद इन द कंसेप्ट एक दूसरा कंसेप्ट और है, सब कंसेप्ट, या तो erosion होकर प्रोसेस हो जाएगा, एक हाईलैंड्स का लेवल अप हो जाएगा, हाईलैंड्स ही तो था, हाइट पर ही तो था, हाईलैंड्स मतलब जो ऊंची हाइट पर कोई भी चीज हो geography में, इसका erosion हो जाए, या जो लोलैंड्स हैं वो फिल हो जाए। लोलैंड्स जो फिल हो जाए कैसे? अब यहां पर हम क्या करते हैं, इसको मिटाया, अब मान लेते हैं 2022 का ये स्ट्रक्चर है, कोई छोटा सा, इतनी हाइट है इसकी, और पुराने वाला जो अभी मैंने डायग्राम बनाया था, ऐसा मान लो कि जो हवा चल रही है वो यहां चल रही है, यहां पर पानी वगैरह जो है वो आ रहा है, और पानी अपने साथ आपको पता है सेडिमेंट्स वगैरह सारे लेकर आता है, और हवा अपने साथ वो चेष्टा के एग्जाम्पल वाला याद रखो सब लोग, कुछ कंकड़ कुछ पार्टिकल्स वगैरह ये सब लेकर आ रही है। ये स्ट्रक्चर, ये सेम स्ट्रक्चर 2050 में हो सकता है, ये बार बार लाकर यही चीजें डिपॉजिट होती चली जा रही हैं, तो ये हो सकता है ये ऐसा दिखे, और ये 2100 तक होते होते ये हो सकता है कुछ ऐसा दिखे। बात समझ में आई? दोनों के बीच में डिफरेंस और सिमिलरिटी समझ में आई क्या?
एक जगह से जो हवा और पानी जो एक को बर्बाद कर रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं तो जाकर डिपॉजिट कर रहे होंगे ना। आपके बनते हुए घर से चेष्टा सीमेंट की बोरियाँ गायब हो गई, तो इसका मतलब बंदा उन सीमेंट को कहीं ना कहीं किसी और कंस्ट्रक्शन में तो यूज होगी कि नहीं होगी वो, यही चीज है। तो जो लो लैंड्स है जिनकी हाइट कम है, उनके अंदर जब डिपोजिशन होकर फिलिंग अप होती है, एक तो वो gradation होता है, या फिर जब आप हाई लैंड्स को लेवल लेवलिंग कर देते हो उनका, कैसे, कोई एक बड़ा सा स्ट्रक्चर है उसको ये हवा पानी घिसते जा रही है, घिसते जा रही है, घिसते जा रही है, घिसते जा रही है, साल बीत गए, पचास साल, सौ साल, दो सौ साल, और ये होते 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 ये स्ट्रक्चर ऐसे से इतना सा रह गया बस। ये क्या gradation सबको समझ में आया? क्या gradation सबको, वो अभी हम बात करेंगे, अभी आने तो उस कंसेप्ट को, वरना फिर सब मिक्स हो जाएगा। पहले बताओ ये वाली चीज समझ में आ गई सबको? हाँ, gradation बिल्कुल नहीं टर्म, इसलिए मैंने इस पर एम्फेसाइज करा कि आप लोगों ने किसी ने नहीं सुनी ये वाली टर्म, हमने बात नहीं करी अभी तक इसके बारे में। हाँ बिल्कुल, वो मैंने ये देखो ना, डेजर्ट में ड्यून की क्या बात कर रहे हो, चेष्टा का एग्जाम्पल मैंने डेजर्ट का ही तो लिया था, इसलिए बोला था मैंने वो वाला एग्जाम्पल। और एक बार और बताऊँ मैं तुम्हें, आप लोगों को एक इंटरेस्टिंग बात और बताऊँ, देखना चेष्टा इस चीज को और अप्लाई करके देखना नॉर्मली। चेष्टा, किसी एक जगह पर मान लो ये रेगिस्तान है, यहाँ रेती रेत पड़ी हुई है, और ये जो जगह है ये हरियाली वाली जगह है। अगर कुछ ऐसा मैकेनिज्म और वे अगर चेष्टा नहीं बनाया गया कि यहाँ की मिट्टी बार बार उड़ उड़कर दस साल, बीस साल, तीस साल, पचास साल, पचहत्तर साल, सौ साल तक जाती रही, तो मुझे एक बात बताना, ये जगह कुछ मिट कर कुछ सालों बाद कुछ ये जगह ऐसी ऐसी नहीं दिखेगी। यानी कि उस हरियाली हंसती खेलती हंसती खेलती हरियाली वाली जगह का क्या हो गया, ये डेजर्ट नहीं बन गया पूरा का पूरा। इसी को तो कहते हैं डेजर्टिफिकेशन। और यूएन की ट्रीटी भी है इस चीज को रोकने के ऊपर, क्योंकि मतलब ये माना जाता है, आप इतना, आप लोग सब इतना तो समझते हो ना शैली, सब लोग बताओ मुझे जरा, अमित, अनुज, के किसी भी एक ग्रीन लैंड का, किसी भी एक ग्रीन लैंड का जहाँ पर हरियाली हो, उस जगह को डेजर्ट बनाना कितना आसान है। पार्क में आपके ब्लॉक में कोई माली पानी डालने नहीं आया, कुछ भी नहीं आया गर्मियों में, वहाँ सारी घास जल गई, उसको बिल्कुल कच्चा मैदान बनाना धूल से भरा हुआ कितना आसान है, लेकिन धूल वाले मैदान पर, डेजर्ट पर ग्रीनरी लाना आसान काम है। एक साल, दो साल या दस साल में गारंटी है कि हो जाएगा वहाँ पर।
एक बात बताऊं मैं, स्कूल वालों और कॉलेज वाले को, कॉलेज वालों को भी जब घास लगानी पड़ती है ना, तो वो इंतजार करते हैं कि कब गर्मियों की छुट्टियां दो महीने की हो इन लोगों की, और तब जाकर ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर का काम हो, क्योंकि रोज जब उस जगह से कोई गुजरेगा कदम लेकर तो वो पॉसिबल ही नहीं है। मैंने कहीं पर बीज बोए हमें तो और आप पैर लेकर वहां से निकल गए तो क्या वो उगेगा कभी वो प्लांट? छेड़ना नहीं चाहिए ना किसी चीज को, ये चीज होती है। तो क्या ये वाला प्रोसेस सबको समझ में आया? सब लोग मुझे बता दो एक बार जरा, या कुछ भी समझना है तो बेझिझक पूछ लो चेष्टा या कोई भी। पक्का? तो इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही। Thank you very much for discussion. Landforms के बारे में कोर तरीके से शुरुआत करते हैं हम लोग अगले लेक्चर में। Thank you.